कि एक वाट सब्सक्राइब को हेल्थ केर वेलनेस और मेडिसन से लिटेट इन्फरमिशन शेयर की जाए कि ताकि आप स्टेव रहें हेल्दी रहें और अवेर बने उसलिए आज से कंटेंट पर आते हूं वीडियो को स्टार्ट वीडियो को टाइटल जैसे कि आप देख चुक के चांसेज होते हैं और जो जी मतलं ते हैं जिसे कहते हैं जी जी क्यूं मतला आता है इसके क्या सिंटम्स होते हैं इसके Baking बात करेंगे तो पहले आपको मुटी के बारे में बताते कि ड़ीं क्यों होती है है और यी क्या चीज है तो वो मिट निग यानि लिदी बोडिक र से जिसमें पेटें मोजूद जो भी पदार्च होते हैं उसको मुझझ कर रास्ते से बाहर निकले को इल्टी का जाता है जो भी पैट निकल जाता है किसी कुछ तो उसे ओल्टी का जाता गों और है नॉजिया या Question कि मतलाना जिमतलाने में पर हम उसे जिमतलाना कहते हैं पर जब पेचनेंशी के टाइम लेडीिस को उर्टी ज़्यादा होती और जब कैंसर किया इलाज किया जाता है उस समय कैंसर थेरेपी में उल्टी के चांसे ज्यादा बढ़ जाते हैं लगबाग 50% से ज्यादा लेडिस को वो मिटिंग होती है जब वो पेंगनेंसी में होती है और यह चीज अक्सा सुबा के टाइम जादा उनको फील होता है जिससे मौर्निंग सिकनेज भी क आपक昨़ किय hurricane सरु में उस समय फशी होने की चांसे ज्यादा बढ़ते हैं तो इसोफागस लेर होती हमारी इसोफागस की लेएर में घचाव तनाव होता है तो जाहिर ची बात हैं बहुत जल्दी उल्टी हो जाती है जो भी फूड अविलेबल होता है आप लोगों के रास्टे तरह निकल यह जाता है और यही कारण है और सो। उल्टी लहर के तरह होती है जिससे इसोफगस के लेयर में खिचाव और तनाव होता है अक्सर कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि हमें जब खांसी आती है या फेप्रेस से कफ बाहर आता है तो उस समय भी उल्टी होती है पर एक्सेल में उसे उल्टी या वोमिटिंग नहीं कह सकते क्योंकि उल्टी वोमिटिंग का सम्मझ में पेट से होता है पेट का जो भी फूट अगर बाहर आएगा मुझके दास्ते से तो वो ल्टी के लाएगे अजरवाइस खांसीने में या कफ बाहर आने में अगर उल्टी होती है तो उसे उल्टी नहीं का ज़कता उसे कफिंग का जाता है एक चीज़ आप लोगों ने और देखा को जा हमारे पेट में कुछ भी नहीं होता पेट खाली होता है तो तब भी वोमिटिंग के फील आती है उससे चंटा के वाज़े से भी वोमिटिंग वाली मतली आती है या उसके सिंटम्स नजर आते हैं तो उसे डरा होता है प снट्र अर विकव्ड होता है सोबेख आक्षा तब भी उलटाथी तो से ब्र राइएह एंसे सिंकस को में नहीं जोड़ा जाता। पानी आपको नहीं देना है जादा थोड़ा बहुत पानी दे सकते हैं थाकि होट और मुह हमारे ड्राय ना हो ड्रायनेस खत्म हो जाए पानी अगर उस कंडिशन में हम ज्यादा लेंगे तो दोबारा उल्टी की चांसे बढ़ जाते हैं हमारी बॉडी पे और इसी वह कारण स सब्सक्राइब हो जाती है तो तब क्या करना है दिन में थोड़ी थोड़ी दिर में यह निस सब्सक्राइब एक एक घंटे में आपको और इस लिक्विट को लेना है थोड़ा थोड़ा करके एक आदा ग्लास पानी लगभग और इस लिक्विट कंटीनू एक एक घंटे गयाप में दिनवर में आपको कंजूम करना ताकि आपकी बॉड़ी में जो डियाइड्रिशन हो चुका है वह ख बता रहा हूं जो कि मेडिसीन का फॉर्मूला होता है और शिट्रा उसको आपको कंजूम करना है आपको स्क्रीन में दिखाए दे रहा होगा मैं एक वोमिकाइन टैबलेट का बॉक्स दिखा रहा हूं आपको जिसमें ऑनने चिट्रान ऊपर लिखा हो ओंडेंस एट्रों फ आपको पानी नहीं पीना है पानी नहीं पियेंगे तो आपको वो टैबलेट काम करती रही चंटिनू और आपकी वोमिक्स को उसी टेम कंट्रोल कर लेगी और आप नॉर्मल फील करने लएंगे उसके घंटे के बाद आप वारस वगएरा ले सकते हैं जिससे आपके बॉडि ढह сожалению है चलता हूं आज की लिए बस इतना ही है कि वी पसंद आई होतो है दो है की फिटियो के लाइक करें चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को बहुतु करें ताकि आप को इसी इंफोर्मेटिव वीडियो मिलती रहें तो चल् radio अब चलता हूँ, आज के लिए बस इतना ही है, stay well, be healthy, be aware and good bye